question में एकर है कि the length of a parallel side of a trapezieum 51 cm and 21 cm and that of each of other two sides is 39 cm What is the area of the trapezieum ? एक trapezieum आपके समरे दिखाए दे रहा है जिसमें से बुला गया कि इनके parallel side का हमें दिया गया है एक आवन और 21 cm एक आवन और 21 cm जो इनके parallel side है और दो साइड है उनका लेंध में दिया गया वहने 40 cm जो दो सेम साइड का लेंध है वहने 40 cm दिया गया है ठीक है अब हमसे बोला गया है कि इसका area हमसे find करना है कि इसका area कितना होगा अगर मैं यहां से perpendicular एक डो करूँ और यहां से भी एक perpendicular को डो करूँ आप जानते हैं यह चीज भली भाती आप ही जानते हैं कि अगर यह किस है तो यह length कितना हो जाएगा 21 हो जाएगा यह length कितना हो जाएगा 21 से और total क्या है यहां से यहां तक length हमें कितना हो जाएगा 51 है 51 में से हम 21 को minus करेंगे तरह 30 हो जाएगा और यह length क्या होती है अपस में बराबर होती है अगर यह अगर यह कितना है 50 है तो यह कितना हो जाएगा आपका 15 हो जाएगा और यह कितना हो ज अगर यह 15 है यह 59 है तो अगर मै राइ-Tangle आगल की प्रोपर्टी पाइथा-Gurus theorem को अप्लाई करीं यह क्या हो जाएगा 49 कह स्क्वार मैंनिस का पंद्रह कह स्क्वार करेंगे त्य कितना हो जाएग आपका 49 का स्क्वार कितना होता है 15 21 होता है और यहां से 15 का स्क्वार 225 होता है तो अगर मैं 11 में से 5 को मैनिस करूँ तो यह हो जाएगा कितना 6 यह हो जाएगा कितना यह हो जाएगा कितना अपका 10 यह हो जाएगा कितना अपका 1 11 में से 2 जाएगा 9 बचेगा यह बचे कितना आपका चार में से दो जाएगा दो अबर यह 1290 का रूट कितना होता है 36 तो यह लेंथ में निकलकर आगई 36 आगई अगर आपके पास डिरेक्ट यह 15-36-46 एक ट्रिपलेट फर्म करता है अब ट्रापेजियम के एरिया क्या होता है वन अपन में टो इंटो समफ पालेल साइट समफ पालेल साइट का आए 15-21 के अटनों जाएगा 72 और इंटो हाइट हाइट कितना है 36 निकलकर आया दो से काटेंगे कितना बर में जाएगा 18 ब ट्रापेजियम का एरिया कितना हो जाएगा 1296 cm2